उत्तर प्रदेश के हाथरस जिले में दो साल पुराने हत्या के मामले में स्थानीय अदालत ने 45 वर्षीय कांति देवी को उम्र कैद की सजा सुनाई है। कांति देवी पर अपने पति की हत्या की साजिश रचने और इसे अंजाम देने का आरोप था। इस घटना में उनकी नाबालिग बेटी भी शामिल थी।
यह मामला 27 अगस्त 2022 का है, जब हाथरस के सिकंदराराऊ थाना क्षेत्र के कपसिया गांव में कांति देवी ने अपनी 17 वर्षीय बेटी के साथ मिलकर अपने पति पर धारदार हथियार से हमला किया। गंभीर रूप से घायल पति को इलाज के लिए अलीगढ़ के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां दो दिन बाद उनकी मौत हो गई। मामला तब सामने आया जब दंपत्ति के 18 वर्षीय बेटे ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। बेटे की गवाही ने इस मामले में अहम भूमिका निभाई और अदालत ने इसे निर्णायक सबूत माना। पुलिस जांच और आरोप पत्र के अनुसार दंपत्ति के बीच आए दिन विवाद होते थे। कांति देवी पर पति द्वारा अनैतिक गतिविधियों के आरोप लगाए जाते थे और उसे घर से बाहर जाने से रोका जाता था। इन्हीं बातों से नाराज होकर कांति देवी ने अपनी बेटी के साथ मिलकर हत्या की साजिश रची। अदालत ने कांति देवी को दोषी मानते हुए उसे उम्र कैद की सजा सुनाई। वहीं उसकी नाबालिग बेटी का मामला किशोर न्यायालय में चल रहा है। अभियोजन पक्ष ने पुख्ता सबूतों और गवाहों के आधार पर अदालत में हत्या की साजिश का पूरा विवरण प्रस्तुत किया। यह घटना पारिवारिक विवादों से उत्पन्न हिंसा की ओर इशारा करती है। विशेषज्ञों का मानना है कि ऐसे मामले में पारिवारिक संवाद और परामर्श आवश्यक हैं ताकि इस तरह की घटनाओं को टाला जा सके। SEA NEWS के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।